Hello students, welcome back to physics class. Students, आज हम यहाँ पे बीएससी फर्स्ट ईयर के नेक्स्ट टॉपिक्स करेंगे, ठीक है। MECHANICS का Paper-1 ही, ठीक है। और इसके अंदर हमारा फर्स्ट यूनिट कंप्लीट हो जाएगी। फर्स्ट यूनिट के अंदर हमने सारे कर लिए हैं, dynamics of single particle, dynamics of system of particles, ठीक है। और फर्स्ट पार्टिकल जब हम यानी कि वन पार्टिकल का केस लेके चलते हैं तो कौन कौन से टर्म्स उसके अंदर आती हैं, ठीक है, ये सारी चीज़ें हम कर चुके हैं, राइट। सेंटर ऑफ मास हमने कर लिया है। आज हम करने जा रहे हैं कंजर्वेशन थ्योरम्स, ठीक है। कंजर्वेशन थ्योरम बच्चे आपके जो SYLLABUS के अंदर है वो दो हैं, ठीक है। एक तो हमारे पास है conservation theorem for linear momentum and second आपके पास है आपकी टोटल एनर्जी के लिए, ठीक है। तो अगर आप एनर्जी कंजर्वेशन थ्योरम बोल रहे हो, क्योंकि वहाँ पे SYLLABUS के अंदर मेंशन नहीं है कि आप फर्स्ट पार्टिकल के लिए बता रहे हो या किसके लिए बता रहे हो, इसीलिए आपको क्या करना पड़ेगा, जो आप कंजर्वेशन थ्योरम कर रहे हो वो आपको सिंगल पार्टिकल और सिस्टम ऑफ पार्टिकल दोनों के ही केस के अंदर करनी पड़ेगी, ठीक है। सिंगल पार्टिकल और सिस्टम ऑफ पार्टिकल दोनों के केस में बतानी पड़ेगी। अगर आप दोनों के केस के अंदर इसको बताना चाहते हो तो आपको क्या करना पड़ेगा, आपको हेडिंग में ये डालना पड़ेगा conservation theorem for linear momentum, ठीक है। फिर उसके बाद जब मैं सिंगल पार्टिकल करूं तो पेपर में अगर सिंगल पार्टिकल के लिए वो मेंशन करके आता है तो सिंगल पार्टिकल वाला कराना, अगर आपको कह रहा है सिस्टम ऑफ पार्टिकल तो जो मैं सिस्टम ऑफ पार्टिकल के लिए करवाऊंगी आपको वो करके आना है, ठीक है। तो आप इस तरीके से इसको नोट डाउन करेंगे। आप यहाँ पे लिख दीजिए, हेडिंग डाल लीजिए आज के लिए conservation theorem of linear momentum, ठीक है। Conservation theorem of linear momentum. आज हम लीनियर मोमेंटम का केस डिस्कस करेंगे दोनों के लिए, आपके सिंगल पार्टिकल के लिए भी और सिस्टम ऑफ पार्टिकल के लिए भी, ठीक है। फिर हम किसके लिए करेंगे, एनर्जी का केस कंसिडर करेंगे, क्योंकि दो ही हैं हमसे, दो ही पूछे हैं। एक तो उसने किसका लीनियर मोमेंटम का, एक उसने किसका पूछा है आपका टोटल एनर्जी का, ठीक है। तो दो ही पूछे हैं तो हम दो ही करेंगे डिस्कस इसके अंदर। तो आप इसके अंदर हेडिंग डाल लीजिए ये, और फर्स्ट इसके अंदर करिए, कर लीजिए कि फॉर ए पार्टिकल या फॉर ए सिंगल पार्टिकल, ठीक है। हम सिंगल पार्टिकल लेके चल रहे हैं। अब सिंगल पार्टिकल अगर लेके चल रहे हैं और आपको क्या दिखाना है, लीनियर मोमेंटम दिखाना है वहाँ पे, तो आप सबको पता होगा कि हमारे पास क्या आता है, जो न्यूटन्स का फोर वो आया था आपका सेकेंड लॉ, वहाँ से क्या आता है, D P by D T के इक्वल आता है, ठीक है। तो ये यही कहता है लीनियर मोमेंटम का कंजर्वेशन ऑफ लीनियर मोमेंटम का मतलब, देखो जो चीज़ कंजर्व्ड बोल रहे हैं इसका मतलब वो चीज़ कॉन्स्टेंट आनी चाहिए, ठीक है। लॉजिक लगा के देखो, जो चीज़ कंजर्व्ड है वो चीज़ कांस्टेंट आनी चाहिए, ठीक है। अगर मैं ये कहती कि एनर्जी कांस्टेंट है तो इसका मतलब E is equal to E conserved है, यानी कि E कांस्टेंट के इक्वल आएगा, ठीक है। यहाँ मैं क्या कह रही हूँ, लीनियर मोमेंटम कंजर्व्ड है, यानी कि लीनियर मोमेंटम की यानी कि ये मोमेंटम, ठीक है, P की वैल्यू कांस्टेंट आनी चाहिए।
जब आपको याद हो मैंने पीछे क्या करवाया था, आपको वेलोसिटी कांस्टेंट बताया था। वेलोसिटी कांस्टेंट कैसे आई थी, d v by d t is equal to zero कर दिया था। इंटीग्रेशन दोनों साइड में करेंगे तो d v is equal to किसके, ये तो जीरो हो गया, तो यानी कि v is equal to, क्योंकि इंटीग्रेशन करते कुछ ना कुछ कांस्टेंट आता है, ठीक है, तो इसका मतलब v किसके इक्वल आ गया, कांस्टेंट के इक्वल आ गया था, ठीक है। यहाँ से अगर मेरे को ये कांस्टेंट करना है, इसका मतलब एफ को जीरो होना पड़ेगा, है ना। तो इसका मतलब क्या हुआ कि अगर मैं ये स्टेटमेंट दूं कि जो मैंने एक्सटर्नल फोर्स लगाया था, चाहे वो एक्सटर्नल हो या इंटरनल हो, कैसा भी हो, टोटल फोर्स अगर सिस्टम के ऊपर जो भी या पार्टिकल के ऊपर जो भी लग रहा था वो हमारे पास कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो लीनियर मोमेंटम क्या हो जाएगा बेटा आपका, कंजर्व्ड हो जाएगा, ठीक है, यानी कि कांस्टेंट हो जाएगा। ये इसकी स्टेटमेंट हो गई, समझ में आ गई ना इससे, ठीक है। तो आप लिख लीजिए यहाँ पे कि if the total force acting on a particle is zero, then linear momentum is constant और कंजर्व्ड, ठीक है। अब इसका प्रूफ करना है, प्रूफ के लिए आपको यही तो करना पड़ेगा, हमें लेना ही यही पड़ेगा, लेना ही यही पड़ेगा। और ये क्या है, न्यूटन का सेकंड लॉ। तो इसका मतलब इसका प्रूफ कहाँ से स्टार्ट हो रहा है बेटा, सेकंड लॉ के साथ स्टार्ट हो रहा है, किसके, न्यूटन के, ठीक है। तो इसका मतलब क्या लिखेंगे कि according to Newton second law of motion net force F is define as, इसको क्या बोलते हैं, rate of change of linear momentum, ठीक है, rate of, rate of change of किसका, linear momentum. It is defined as the rate of change of linear momentum, ठीक है। So mathematically we can write this as F vector is equal to dp by dt, and as F vector is equal to 0, so dp by dt is also 0, and hence P यानी कि जो हमारे पास मोमेंटम है is constant और conserved, hence proof, ठीक है। इसका मतलब हमने क्या कर दिया, इसको प्रूफ कर दिया, बस हो गया, हो गया। और क्या, और क्या करके आओगे, हो तो गया, ठीक है। अब क्या करके आना है, हमें सेकंड देखना है, ठीक है। सेकंड किसके लिए, आपके सिस्टम ऑफ पार्टिकल के लिए करना है, ठीक है। सेकंड किसके लिए करना है, सिस्टम ऑफ पार्टिकल के लिए करना है। तो नेक्स्ट हेडिंग डाल लीजिए second, for a system of particle, ठीक है। अब ये कहता है सिस्टम ऑफ पार्टिकल अगर लेके चल रहे हो तो हमें वहाँ क्या करना पड़ेगा। अभी यहाँ तो क्या था, हमारे पास फोर्स था, अब सिंगल पार्टिकल का इंटरनल फोर्स तो आता नहीं है, सिर्फ क्या होता है एक्सटर्नल फोर्स ही होता है जो हम लगा रहे हैं, ठीक है। लेकिन अगर सिस्टम ऑफ पार्टिकल लेके चलूँगी तो इंटरनल फोर्स हमें पता है जीरो हो जाएगा। तो इसका मतलब मैं क्या कहूँगी कि जितने भी मैंने क्या लगाए हैं एक्सटर्नल फोर्स लगाए हैं उन सब का सम कर दो, ठीक है। ये जब उस सिस्टम के ऊपर मैं एक्ट करवा रही हूँ, उस पूरे सिस्टम के ऊपर अगर मैं वो जीरो कर दूँ ना तो जो टोटल लीनियर मोमेंटम मेरे उस सिस्टम का होगा वो कितना हो जाएगा, कंजर्व्ड हो जाएगा। क्यों? क्योंकि मैं इस यहाँ पे सम क्यों कह रही हूँ, सम इसलिए कह रही हूँ क्योंकि मैं यहाँ पे ना बेटा ये वाला टर्म लिख रही थी ना, P I dot is equal to किसके, summation of F I external, ये लिखा है ना। ये समीशन क्या कहता है, I is equal to one to N जा रहा है, यहाँ पे भी I is equal to one to N, यानी कि सारे फोर्स क्या कर रही हूँ, एक्सटर्नल फोर्स का सम कर रही हूँ। यहाँ सारे जो rate of change of linear momentum है उनका क्या कर रही हूँ, सम करवा रही हूँ। तो अगर मैं यूँ कह दूँ कि सम ऑफ सारे जो एक्सटर्नल फोर्स है मेरे, अगर वो जीरो हो जाए ना जो सिस्टम के ऊपर एक्ट कर रहे थे, तो मेरे पास जो मोमेंटम था वो कंजर्व्ड हो जाएगा। उन सब का सम जो है मोमेंटम्स का जितने भी अप्लाई कर रहे हैं वन से लेके एन तक के, वो सारे क्या हो जाएंगे, कंजर्व्ड हो जाएंगे, ठीक है। तो स्टेटमेंट चेंज हो गई यहाँ पे, ठीक है, क्योंकि यहाँ मेरे को क्या करना पड़ेगा, उन सारे फोर्सेस का सम और मोमेंटम का सम क्या करवाना पड़ेगा, कंजर्व्ड करवाना पड़ेगा, ये लिखना पड़ेगा, ठीक है। तो अगर ये लिखना है तो इसकी स्टेटमेंट लिख लो यहाँ पे कि स्टेटमेंट क्या स्टेटमेंट हो जाएगी, if the sum of external forces acting on the system of particle is zero, then total linear momentum of particle, total linear momentum of system of particle, ठीक है, system of particle is constant, ठीक है। अब हमें क्या करना है, इसको प्रूफ करके दिखाना है कि ये कैसे हो रहा है, ठीक है। तो अगर इसको प्रूफ करना है तो प्रूफ के लिए हमें क्या लेना पड़ेगा, वही सिस्टम ऑफ पार्टिकल के ऊपर एक्सटर्नल फोर्स लेना पड़ेगा और फॉर्मूला तो वही रहेगा, F is equal to D P by D T वाला, है ना, तो वही रखेंगे इसके अंदर। तो आप लिखिए as the equation of motion for a For a external, for a system of particle acting on by external force, total external forces as हटा दो फिर, is given by summation I F I external is equal to dp by dt, जिसको हम लिख सकते हैं d by dt m d r by dt। सबको पता है, हम इसको ये लिख सकते हैं, ठीक है। तो हम यहाँ पे क्या कहते हैं, अगर ये जीरो हो गया ना तो ये क्या हो जाएगा, यहाँ पे कंजर्व्ड हो जाएगा। तो if F of E is equal to zero, जहाँ पे एफ ऑफ ई क्या है, summation of F I E, ठीक है, इसको बोलेंगे क्योंकि ये टोटल सारे फोर्सेस का क्या कर रहा है, एक्सटर्नल फोर्सेस का सम कर रहा है, तो मैं इसको टोटल को ऐसे लिख सकती हूँ। जैसे आपने समीशन ऑफ एम आई लिखा था, यानी कि वन के लिए I is equal to one to N, यानी कि सारे सबका म-, वो कर रहा है, तो इसको मैंने कैपिटल एम लिख दिया, टोटल मास हो गया। ऐसे ही ये टोटल एक्सटर्नल फोर्स हो गया, ठीक है। तो ये अगर जीरो हो गया, इसका मतलब D P vector by D T को भी मैं क्या लिख सकती हूँ, जीरो। दैट मीन्स जो पी वेक्टर है वो क्या हो गया अपना, कॉन्स्टेंट हो गया, हो गया। और क्या करोगे इसमें, यही तो पीछे भी प्रूफ किया था, यहाँ हो गया ये खत्म कहानी, और क्या करोगे, ठीक है, हो गया ये यहाँ पे। अब नेक्स्ट लेक्चर के अंदर हम क्या करेंगे बच्चे, वहाँ पे हम अपने एनर्जी के केस के लिए करेंगे, ठीक है। एनर्जी का केस, जैसे आज हमने दोनों केस कंसिडर करे हैं, ठीक है, डिस्कस किए हैं, वैसे ही हम कल के लिए क्या करेंगे, दोनों एनर्जी के केस को लेके चलेंगे और उसको डिस्कस करेंगे, ठीक है। Thank you for watching this video and keep sharing with your friends and also like the lecture. Thank you.